अस्सलाम वालेकुम students, I am from Bluebell School System, class in charge of play group. Today our subject is Urdu. आज हम पढ़ेंगे कारवान उर्दू की किताब का सबक। सब स्टूडेंट्स पेज नंबर 102 पे सफ़ा नंबर 102 निकाल लें। आज हम करेंगे हरूफ तहज्जी की पढ़ाई बिमा आवाज़। ठीक है, पहले आपने हरूफ तहजी की पहचान की और आपने लफ्ज़ों को पहचाना है। आज हम हरूफ तहजी को बिमा आवाज़ के, जैसे इंग्लिश में हमारे फोनिक साउंड होते हैं, इसी तरह हरूफ तहजी के हर्फ की आवाज़ होती है। ठीक है, तो आज हम उनकी रीडिंग करेंगे। चलें हम शुरू करते हैं। अलिफ़, अलिफ़ अ, अलिफ़ अ। अलिफ़ के बाद अगला हर्फ है अलिफ़ मद्दा। अलिफ़ मद्दा की अभी आवाज़ जो है अलिफ़ जैसी है, लेकिन अलिफ़ मद्दा की आवाज़ में ये फ़र्क है कि इसको हम लंबा करते हैं। अलिफ़ मद्दा आ, आम, जैसे हम आम का वर्ड बोलते हैं तो आम, उसमें अलिफ़ मद्दा की जो साउंड है, जो आवाज़ है, अलिफ़ की आवाज़ को जब हम लंबा कर देते हैं, लंबा करके पढ़ते हैं, तो वो अलिफ़ मद्दा की आवाज़ होती है। दोबारा से मैं दोहरा रही हूँ, अलिफ़ आ, अलिफ़ मद्दा आ, बे ब, पे प, ते त, टे ट, से सा, जीम ज, चे च, हे ह, खे ख, दाल द, डाल ड, ज़ाल ज़, रे र, अड़े ड़, अड़े र, ज़े ज़। दोबारा से पढ़े, रे रा, अड़े रा, अड़ा, ज़े ज़ा, से सा, सीन सा, शीन शा, शीन शा। स्टूडेंट्स बहुत ध्यान से आवाज़ को सुने और आपने इसकी आवाज़ को सही निकालना है। ठीक है, जब भी आप हर्फ पढ़ें तो आपने बिमा आवाज़ पढ़ना है। शीन शा, स्वाद स्वा, स्वाद स्वा, ज़्वाद ज़्वा, ज़्वाद ज़्वा। ठीक है, ज़्वाद की आवाज़, जैसे आप ज़ाया का वर्ड पढ़ते हैं, ज़ाया का लफ्ज़ जब आप सुनते हैं तो आपको कौन सी आवाज़ आती है? ज़्वाद ज़ाया, ज़, ज़्वाद ज़।
ये आज आपकी वर्किंग है, आपने इसकी रीडिंग करनी है बिमा आवाज़। हरूफ तहजी को बिमा आवाज़ के साथ आपने पढ़ना है और इसको याद करना है, इन हरूफ की पहचान करनी है। हमने अलिफ़ ज़वात जो है वो हमने पहचान भी कर ली थी। आज मैंने आपको इसकी रीडिंग करवाई है। इससे बनने वाली ज़ख़ीरा अल्फाज जो इससे बनने वाली चीज़ें हैं, आप वो भी याद करें, ठीक है? स्टूडेंट्स, ये थी आज आज आपकी वर्किंग अलिफ़ ज़वात बिमा आवाज़। अब आपने इनकी कॉपी पे भी प्रैक्टिस करनी है, लेकिन जब भी आप हरूफ तहजी को अपनी नोटबुक पे लिखें तो आपने इनको ख़ानदान के लिहाज से करना है, okay? Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।